नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज के इस वीडियो में <clears throat> हम indian कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर दो बहुत ही इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स के बारे में बात करेंगे, which is Article 32 of Indian Constitution and Article 226 of Indian Constitution. और हम इन ब्रीफ देखेंगे कि what are the writs, right? तो दोस्तों डॉक्टर अंबेडकर ने जिन्होंने indian कॉन्स्टिट्यूशन का, जिन्हें कहा जाता है that he is the father of the Indian Constitution, so doctor Ambedkar ने आर्टिकल 32 के बारे में कहा था that it is the very heart and soul of the constitution. उन्होंने ऐसा क्यों कहा? क्योंकि जो फंडामेंटल राइट्स हमें दिए गए हैं under from article 14 to article 30, all these rights can be secured by Article 32. If there is a violation of any right, then we can secure these right by way of court by exercising, by filing an application under Article 32 of the Constitution. He has said that Article 32 is the most important right for a citizen. तो ये तो हुआ इसका बैकग्राउंड। तो दोस्तों अगर किसी का कोई फंडामेंटल राइट वायलेट होता है, so that person can directly approach to the honourable Supreme Court for, uh, you know for this, uh, against the infringement of his right, right? So before we discuss our, uh, today's topic, let us first see what exactly is judicial review. So judicial review means judiciary can declare a legislation or a law as unconstitutional if it is beyond the competence of legislature according to the distribution of power, or it is in contravention of fundamental rights or any other mandatory provision of constitution. यानी कि Judicial Review हम कहते हैं उस चीज को जब सरकार कोई कानून बनाए, जैसे कोई स्टेट गवर्नमेंट कोई कानून बनाए जिसकी उसके पास पावर ना हो, या कोई फंडामेंटल राइट वायलेट करके कोई कानून बनाया जाए, या कोई और मैंडेटरी प्रोविजन जो है कॉन्स्टिट्यूशन की, जैसे कि आर्टिकल 301 और आर्टिकल 304, इनको वायलेट करके, you know कोई law बनाया जाए। तो उस केस में जुडिशरी जो है उस law को अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर कर सकती है और जब जुडिशरी उस law को अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर कर देगी तो फिर दैट कैनॉट बी ऑपरेशनल, उसका कानूनन उसे लागू नहीं किया जा सकता। राइट तो हम आज जो डिस्कस करेंगे, हम डिस्कस करेंगे कॉन्ट्रावेंशन ऑफ़ फंडामेंटल राइट्स। तो जैसे कि अभी जो फार्म लॉज पे जो डिस्प्यूट चल रहा है दोस्तों, उसमें कुछ लोगों ने उस law को चैलेंज किया है that it is the beyond competence of parliament according to the you know the three list in the constitution. It is beyond the power of parliament to make farm laws because agriculture is state subject, right? तो ये मैंने आपको बताया Judicial Review का मतलब। तो दोस्तों L Chandra Kumar versus Union of India के केस में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा था कि ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा था कि जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है, उसके अंदर जो article 227 और 227 है 226 और 227 है और article 32 जो है they are inviolable basic structure of the constitution. Basic structure constitution के उस पार्ट को कहते हैं जिसको अमेंडमेंट नहीं किया जा सकता इन article 368। तो इसमें कुछ बेसिक फीचर मैं आपको बता देता हूं जो अमेंड नहीं किए जा सकते, जैसे कि हमारी कंट्री का जो डेमोक्रेटिक स्ट्रक्चर है या जो article 32 है, राइट, इन सब चीजों को हम अमेंड नहीं कर सकते, राइट। ये these are kind of permanent in nature, right. Now what is locus standi and public interest litigation? Locus standi दोस्तों कहते हैं उस चीज को कि भाई जो व्यक्ति की, कोई व्यक्ति जब कोर्ट में जाता है तो कोर्ट उससे पूछता है that what is your locus standi, आपका क्या राइट है इस चीज को फाइल करने का, राइट। तो जनरली हम ये समझते हैं कि जिस व्यक्ति का राइट इन्फ्रिंज हुआ है, जिसके ना, जिस नागरिक के अधिकारों का हनन हुआ है, वही नागरिक कोर्ट में जाएगा और एप्लीकेशन लगाएगा। लेकिन दोस्तों जो पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन का कॉन्सेप्ट अब जस्टिस पी एन भगवती ने इंट्रोड्यूस किया और उनके दौर से ये फिर आज की डेट में काफी पीआईएल्स कोर्ट में लगती हैं। और पीआईएल का कारण दोस्तों ये होता है कि एक तो मल्टीप्लिसिटी ऑफ प्रोसीडिंग को ये खत्म कर देती है और इससे जो है ना पब्लिक स्पिरिट स्पिरिटेड जो लोग होते हैं, जो समाज के लिए प्रो बोनो काम करते हैं, वो सीधा कोर्ट में लगा देते हैं एप्लीकेशन और उनके बिहाफ पे कोर्ट डिसाइड कर देता है।
अब जैसे कि आप जानते हैं कि हमारे देश में बहुत सारे गरीब लोग हैं जो अफोर्ड नहीं कर सकते अगर उनके फंडामेंटल राइट्स वायलेट हों, तो वहाँ जो पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन का जो कॉन्सेप्ट है दोस्तों, वहाँ ये काफ़ी ज़रूरी हो जाता है। और इंडिया जैसी कंट्री में जहाँ पे you know there is there is every second the violation of fundamental rights of citizen. जैसे कि अभी आपने देखा होगा जो फार्म लॉज भी, जब किसान दिल्ली आ रहे थे तो उससे पहले पुलिस ने जो है उनको आने से रोक दिया। You know they they were they were you know prohibited from protesting, which is peaceful protest is a fundamental right and the government cannot stop you from peaceful protesting, right? बशर्ते you should not, uh, you know you should not create violence and ruckus. आप पीसफुली प्रोटेस्ट कर सकते हैं सरकार के अगेंस्ट, सरकार नहीं रोक सकती। लेकिन आज के दौर में ऐसा हो रहा है, सरकारें प्रदर्शन भी नहीं करने देती। मतलब एक तो इसको हम ऐसे कहेंगे कि किसी को ना पहले तो उसको पीटना और फिर उसको रोने भी ना देना, राइट? इस तरह से हम इसको कुछ कह सकते हैं। तो दोस्तों फंडामेंटल राइट्स के केस में लिमिटेशन अप्लाई नहीं होता है, बट सुप्रीम कोर्ट ने अपनी बहुत सारी जजमेंट्स में ये कहा है कि जिसका भी फंडामेंटल राइट वायलेट होता है उस व्यक्ति को जल्दी से जल्दी कोर्ट में आना चाहिए, और जो बहुत ज्यादा डिले करके आएगा उसको रिलीफ <coughs> रिफ्यूज भी की जा सकती है। क्योंकि क्योंकि जो नॉर्मल प्रिंसिपल है वो ये है कि जो सिटीजन विजिलेंट है, जो जागरूक जनता है, उसी के राइट्स की प्रोटेक्शन करना कोर्ट का यू नो ड्यूटी है। हालाँकि कोर्ट चाहे तो वो डिले या जो लैशेज हैं उनको court you know the court can condone them, right. तो दोस्तों अब हम बात करते हैं आर्टिकल 32 और आर्टिकल 226 की। तो दोस्तों इन दोनों आर्टिकल में एक जो चीफ डिफरेंस है, जो मेन डिफरेंस है, वो ये है कि आप आर्टिकल 32 में जा सकते हैं supreme court directly, but only for enforceable enforce you know for enforcing only fundamental right. लेकिन आर्टिकल 226 में आप लीगल राइट के इंफ्रिंजमेंट के लिए as well as for infringement of fundamental right you can go to high court. तो हम कह सकते हैं कि हाई कोर्ट के पास ज्यादा पावर है देन सुप्रीम कोर्ट। तो हाई कोर्ट आपको आपका लीगल राइट भी एनफोर्स करा सकता है, वेयर सुप्रीम कोर्ट में आपका सिर्फ फंडामेंटल राइट एनफोर्स आप करा सकते हैं, राइट। तो जब आप आर्टिकल 226 में जाते हैं तो आप उसमें लीगल राइट के लिए भी जा सकते हैं। तो उसका मतलब ये हुआ कि अगर मान लीजिए सरकार आपका नाम वोटर लिस्ट में नहीं डाल रही है या आपको पासपोर्ट नहीं दे रही है, तो आप जाके कह सकते हैं हाई कोर्ट में that I I am legally eligible for you know these things and the government is still not doing and they are infringing my legal right, so high court आपको रिलीफ देगा, राइट। लेकिन अगर आपको सरकार, you know, if the government treated you unequally, the government does not allow to profess your religion, तो आप आर्टिकल 32 में सीधा सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं, राइट। तो दोस्तों जो अगर ये आर्टिकल 32 और 226 ना हो तो दोस्तों ये एक कोरी बकवास होगी ये फंडामेंटल राइट, जैसे कि directive principle of state policy है अंडर आर्टिकल 36 टू 51, क्योंकि उनको आप कोर्ट में एनफोर्स नहीं करा सकते। डायरेक्टिव प्रिंसिपल बेसिकली एक आइडियल सोसाइटी बनाने के लिए कुछ प्रिंसिपल हैं जो स्टेट को फॉलो करने चाहिए, जैसे कि equal pay for equal work, uniform civil code, you know सबके लिए एक सा कानून होना चाहिए, और एनवायरनमेंट की प्रोटेक्शन होनी चाहिए, ब्रदरहुड होना चाहिए, है ना। लेकिन प्रैक्टिकली ये सब चीजें नहीं होती। तो इसीलिए अगर इनको भी अगर हम वैसे ही जस्ट, जस्टिसिएबल अगर ये फंडामेंटल राइट ना हो, यानी अगर आप कोर्ट से जाके इन्हें एनफोर्स ना करा सके, तो कॉन्स्टिट्यूशन में लिखे होने से क्या फायदा इनका, राइट। सो इसलिए जैसा मैंने आपको पहले बताया, डॉक्टर अंबेडकर ने कहा था that they are heart and soul of constitution. तो right to move Supreme Court by appropriate proceeding. तो दोस्तों अप्रोप्रिएट प्रोसीडिंग का मतलब दया Dayarao versus state of UP के केस के अकॉर्डिंग ऐसी प्रोसीडिंग होता है which may be appropriate having regard to the nature of nature of order, direction or writ which the petitioner seeks to obtain from the court, right? Article 32 के क्लॉज 2 में सुप्रीम कोर्ट की पावर है to issue writ for enforcement of fundamental right, order और रिट और direction also. High Court can issue writ for enforcement of fundamental right and other legal rights. High Court's power is wider than Supreme Court, ये मैंने आपको जैसे पहले ही बताया। Article 32 3 and 32 4, power can be conferred on any other court. Right shall not be uh, suspended except as provided in the Article 30, 359. तो दोस्तों जो हमारा आर्टिकल 359 है जो इमरजेंसी से रिलेटेड है, इमरजेंसी में आपको पता होना चाहिए कि फंडामेंटल राइट्स को सस्पेंड किया जा सकता है, राइट। और आर्टिकल 32 3 कहता है कि ये पावर किसी और कोर्ट पे भी कंफर करी जा सकती है। तो किसी और कोर्ट कोर्ट से मतलब है कि डिस्ट्रिक्ट कोर्ट पे, राइट, क्योंकि अब हाई कोर्ट के पास तो ऑलरेडी ये पावर है। तो any other court here means district court, right, या कोई और कोर्ट।
Right so court can not only writs but also any direction और ऑर्डर्स। तो मतलब कोर्ट ऐसा नहीं कि सिर्फ रिट इशू कर सकता है, केस के हिसाब से जो भी डायरेक्शन या ऑर्डर देने की जरूरत है कोर्ट दे सकता है। Right, now let us see the writs. जो पाँच रिट हैं हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, मेनली जो पाँच रिट हैं उनको हम देखते हैं। मैं ब्रीफ में आपको समझाने की कोशिश करता हूँ कि ये पाँच रिट क्या कहती हैं। सो, पहली जो हेबियस कॉर्पस है दोस्तों, उसका मतलब है अ रिट। पहले हम इसकी डेफिनेशन देख लेते हैं। A writ is a quick remedy against injustice, अन्याय के खिलाफ एक you know तुरंत रिलीफ आपके लिए। A device for protection of right of citizen against any encroachment by government authority. Extraordinary remedy which can be expect, uh, expected in special circumstances. अब जैसे कि आप देख रहे हैं कि अगर आपका फंडामेंटल राइट वायलेट हो रहा है तो आप सीधा सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं। तो दोस्तों ये एक स्पेशल सर्कमस्टांसेस का केस है, अन्यथा तो आपको पहले डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, फिर हाई कोर्ट, फिर सुप्रीम कोर्ट जाना पड़ेगा। तो ये रिट का मतलब हुआ। तो अब हम देखते हैं हेबियस कॉर्पस का क्या मतलब होता है। तो habeas corpus is demands to, demand to produce body whether dead और अलाइव। तो दोस्तों इसका मतलब यहाँ ये नहीं है कि अब अगर किसी कोई किसी ने हेबियस कॉर्पस की पिटीशन लगा दी तो सरकार के लिए बाउंडेशन होगी उस आदमी को तुरंत कोर्ट में लेके आए, ऐसा नहीं है। बेसिकली हमें ये देखना है कि क्या उस जो उस व्यक्ति को सरकार ने जो बंद कर रखा है, क्या वो व्यक्ति को सरकार ने ठीक बंद कर रखा है या उसको सरकार ने जबरदस्ती अन्यायपूर्ण तरीके से बंद कर रखा है। इसका एग्जाम्पल डॉक्टर कफील खान और सिद्ध सिद्दीकी कप्पन का जो केस है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ ब्रीफली इन केसेस के बारे में। डॉक्टर कफील खान वो व्यक्ति है जिसने उत्तर प्रदेश में जो बच्चों की मौत हुई थी, 22 बच्चों की, उसके अगेंस्ट उत्तर प्रदेश सरकार ने बहुत सारे केसेस लगा दिए, यूपा लगा दिया, अनलॉफुल एक्टिविटीज प्रिवेंशन एक्ट लगा दिया, राइट, और उसमें उसे डिटेन कर लिया। फिर उस व्यक्ति ने इलाहाबाद हाई कोर्ट में लगाई पिटीशन और इलाहाबाद इलाहाबाद हाई कोर्ट ने उस व्यक्ति को तुरंत रिलीज करने के ऑर्डर करे, राइट, और कोर्ट ने यह पाया कि इस व्यक्ति को गैरकानूनी तरीके से हिरासत में रखा गया था, राइट। और इसी तरह से सिद्दीकी कप्पन का केस है। सिद्दीकी कप्पन के बारे में you know he is a independent journalist जो उत्तर प्रदेश में एक लड़की की मौत हो गई थी, उसे सरकार ने रातों रात जला दिया, तो ही he went to Uttar Pradesh from Kerala to cover that case और उसको पुलिस ने उठा के बंद कर दिया। तो इस व्यक्ति ने भी कोर्ट ने केस एप्लीकेशन लगाई है और इसका केस अभी कोर्ट में पेंडिंग है।
राइट तो हेबियस कॉर्पस का मतलब बेसिकली कोर्ट ये देखता है कि जो व्यक्ति को डिटेन किया गया है whether he is legally detained और whether he has been detained illegally by the government right और बहुत सारे केसेस ऐसे होते हैं जिसमें गवर्नमेंट लोगों को इलीगली बंद कर देती है, खास तौर से वो लोग जो एक्टिविट एक्टिविस्ट होते हैं राइट तो मैंडमस मैंडमस दोस्तों क्या होती है? It is a command to act lawfully to desist from perpetuating an unlawful act. Example A has a legal right which cast you know a certain obligation on B, जो जो बी के ऊपर कोई ऑब्लिगेशन लगाता है। नाउ अब ए जो है दोस्तों, ए जो है अब एक you know एक रिट लगा सकता है कोर्ट में जिसमें कि उसके इस राइट को प्रोटेक्ट किया जाए और इसको उसके बस इसमें जो सबसे जरूरी चीज है दोस्तों वो ये है कि आपके पास एक लीगल राइट होना चाहिए और किसी दूसरे के ऊपर ऑब्लिगेशन होनी चाहिए कि वो उससे बाउंड हो, राइट right, तो जैसे कि आप जानते हैं कि ये जो राइट है, जैसे मैंने बताया पब्लिक राइट के लिए आप इसको क्लेम कर सकते हैं। There must be a specific demand, right, for fulfilment of duty and there must be a specific refusal by the authority. जैसे कि हम कह सकते हैं कि अगर आप कह जाएँ किसी थाने में और आपके साथ कोई झगड़ा हो गया और पुलिस एफआईआर नहीं करती करती तो आप सीधा आर्टिकल 32 में भी जा सकते हैं और कोर्ट आपको ये नहीं कह सकता कि आप के पास 156 थ्री की रिलीफ है, राइट। तो दोस्तों कहने का मतलब ये है कि कोर्ट अगर आपका फंडामेंटल राइट कहीं वॉयलेट हो रहा है तो कोर्ट आपको ये नहीं कह सकता कि आपका दूसरी जो law में पावर है उसको आप एक्सरसाइज कीजिए, राइट राइट। तो ये हुआ दोस्तों मैंडामस। नाउ सर्टिलॉरी दोस्तों, सर्टिलॉरी जो रिट होती है दोस्तों, it is an order of high court issued to inferior court. किसी भी अपने से सबॉर्डिनेट कोर्ट को हाई कोर्ट डायरेक्ट करता है ट्राइब्यूनल को और अथॉरिटीज को to transmit to it whether record और proceeding pending with them for scrutiny. कोई भी उनके केस की फाइल को ये मंगा के देख सकते हैं। If necessary quash the same. अगर कोई जजमेंट दे दी कि judge ने और हाई कोर्ट को लगता है कि किसी व्यक्ति ने जो है, किसी कोर्ट ने जो है गलत जजमेंट दे दी, लाइक बियॉन्ड जुरिस्डिक्शन दे दी, तो कोर्ट उसे क्वैश कर सकता है। It may be issued when the body of person having legal authority to determine questions affecting the rights of subjects, subject यानी कि citizens, and having duty to act judicially, यानी उस व्यक्ति की एक्ट जो उसको जो है जुडिशियली एक्ट करने की पावर होनी चाहिए, राइट।
And he acts in excess of their legal authority, यानी कि जितनी उसकी पावर थी उससे ज्यादा उसने एक्सरसाइज की है। तो सर्टियोरारी लगाने के लिए आपके पास क्या ग्राउंड होनी चाहिए? लैक ऑफ ज्यूरिसडिक्शन, यानी कि उसकी ज्यूरिसडिक्शन नहीं थी, उसने फिर भी ज्यूरिसडिक्शन एक्सरसाइज करी। Authority declining jurisdiction when it belongs, यानी कि आपकी ज्यूरिसडिक्शन थी लेकिन आप मान नहीं रहे हैं, राइट। अब यहाँ दोस्तों ध्यान दीजिए कि यहाँ आप एग्जीक्यूटिव को नहीं कर सकते, मैंडमस में आप एग्जीक्यूटिव को ऑर्डर कर रहे हैं, राइट। यहाँ आप सबऑर्डिनेट जुडिशरी को ऑर्डर कर रहे हैं। Authority declining jurisdiction when it belongs, excess of jurisdiction, abuse of jurisdiction, violation of principle of natural justice, यानी कि आपको जैसे मान लीजिए किसी को बिना सुने सर ये कोर्ट जो है फांसी दे दे या राइट कोई ऐसी पनिशमेंट दे दे, लाइफ इंप्रिजनमेंट दे दे, तो वो व्यक्ति क्या करेगा? वो कहेगा सर मेरा तो, मेरे को तो बताने का मौका ही नहीं मिला, मेरा क्या पक्ष था, राइट। तो वहाँ मेरा principle of natural justice violate हुआ है, राइट। और error of law apparent on face of record, यानी कि कोर्ट ने जो है कोई, अ, बहुत बड़ा एरर कर दिया जो you know जो केस की फाइल है तुरंत देखते ही पता चल रहा है, राइट। तो उस केस में भी हम कह सकते हैं कि ये जो है, अ, सर्टियोरारी रिट आप अप्लाई कर सकते हैं। Prohibition commands the court to whom it is issued to refrain from doing something which it is about to do. तो दोस्तों अब यहाँ आप जो देखेंगे, यहाँ आप जो देखेंगे कि प्रोहिबिशन और सर्टियोरारी सिमिलर सी हैं काफी, राइट। तो कोर्ट को इसमें भी कोर्ट को डायरेक्शन दी जाती है प्रोहिबिशन में भी कि आप ये काम नहीं करेंगे। पर जो इनमें जो दोस्तों एक जो मेन डिफरेंस है वो ये है, it is issued to refrain from doing, यानी कि करने से, यानी कि ये चलती हुई प्रोसीडिंग में लगती है, राइट, और ये पूरी होने के बाद लगती है। सो जो प्रोहिबिशन है that is basically a preventive relief and certiorari is basically a cure. ये चोट लगने के बाद दी जाती है, यानी ये चोट लगने के बाद दवाई लगाई जाएगी सर्टियोरारी में। और ये जो है, ये जो प्रोहिबिशन है ये प्रिवेंट करती है, यानी कि ये चोट लगने ही नहीं देती, राइट। तो ये इनके बीच में डिफरेंस है। और जो आज की हमारी लास्ट रिट है दोस्तों जो हमें डिस्कस करनी है वो है quo warranto. To prevent a person who is who has legally usurped an office to continue in that office, यानी कि तो क्वो वारंटो का मतलब होता है what is your authority, right. आपकी क्या अथॉरिटी है, आप किस पावर से बैठे हैं इसमें। तो citizen court that it is a public office and held by usurp, Usurper without legal authority, right. वो व्यक्ति उसमें बिना अथॉरिटी के बैठा है या जो उसका अपॉइंटमेंट हुआ है that is not in accordance with the law और वो उसमें इलीगली बैठा है और उसको वहाँ से हटाया जाए। तो जितने भी केसेस में जो चैलेंज होता है इन कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स और all and all that, that is basically quo warranto, right. And there is no question of delay in presenting up the petition, क्योंकि इसमें हर दिन के साथ, हर दिन के साथ दोस्तों, अ, यू नो एक नया कॉज ऑफ एक्शन अराइज होता है। जब व्यक्ति, you know when he is not legally appointed, तो हर दिन एक नया कॉज ऑफ एक्शन अराइज होता है। And will not lie in respect of office of public nature. तो प्राइवेट केस, प्राइवेट, uh, <coughs> केस में ये एप्लीकेबल नहीं होगी। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा। अगर आपको अच्छा लगे तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर आपके कोई सवाल हो तो कमेंट करिए। देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।